Hello, good morning everyone. हम लोग एक नया क्रैश कोर्स लॉन्च कर रहे हैं HPAS 2023। इस साल का जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन आने वाला है उसके लिए ये क्रैश कोर्स रहेगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम दोनों चीजें देख लेंगे कि किस तरीके से हमने HPAS prelims examination को हैंडल करना है और कैसे ये क्रैश कोर्स आप लोगों के लिए उपयोगी हो सकता है। इस क्रैश कोर्स की शुरुआत 18 फरवरी शनिवार का दिन है, शिवरात्रि का, उस दिन से की जाएगी। क्रैश कोर्स में 200 के आसपास कंप्लीट जनरल स्टडीज के लेक्चर्स हैं। लेक्चर्स वेरी करेंगे history, geography, polity, economy, science, environment and HPGK, ये जो कंपोनेंट है ये सारे ही इसके अंदर पढ़ाए जाएंगे। साथ ही साथ सीसेट एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है और काफी सारे जो मेडिकल और आर्ट्स के बच्चे हैं वो घबराते भी हैं सीसेट से, तो वो भी इसका एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है जिसमें रीजनिंग है, मैथमेटिक्स है और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के लेक्चर्स रहेंगे। तो इस तरीके से ये करिकुलम काफी ज्यादा उपयोगी रह सकता है उन लोगों के लिए जिन्होंने किसी और एकेडमी, काफी सारे बच्चे आजकल ऐसे आ रहे हैं जो कहीं और से तैयारी करी है, तैयारी उतनी कॉम्प्रिहेंसिव नहीं रही, उतनी अगर तैयारी है तो वो HPS के बेंचमार्क के लिए रेलिवेंट नहीं है। HPS अगर यहाँ है और उन्होंने जिन एकेडमी से पढ़ा है वो शायद उतने ज्यादा कैपेबल नहीं थे कि वो उस लेवल का मटेरियल आप लोगों को या लेक्चर प्रोवाइड कर पाए कि HPS examination के लिए रेलिवेंट हो, तो उन लोगों के लिए भी काफी उपयोगी रखा गया है। इसलिए इसकी जो फी है वो इसीलिए भी कम रखी गई है क्योंकि काफी सारा बच्चा हम लोगों से पढ़ा है, उन्होंने इन्हीं सेम लेक्चर्स को देखा है। आप लोगों के लिए जिन्होंने ऑलरेडी किसी कोचिंग को अवेल किया है, सेल्फ स्टडी करी है, उनको सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम आती है वो सेंट्रलाइज्ड नोट्स मेकिंग की आती है। तो अगर नोट्स आपके सेंट्रलाइज्ड नहीं है तो आपको काफी ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। तो उसी स्ट्रगल को कम करने के लिए, आसान करने के लिए ये कोर्स आपके लिए उपयोगी होगा। इस कोर्स के अंदर तकरीबन 2000 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ऑलरेडी आपके बुकलेट्स के साथ, जो कि आपके क्लास नोट्स हैं, हैंडआउट्स जिनको हम बोलते हैं, उनके साथ अटैच्ड हैं। वो प्रीवियस ईयर यूपीएससी के ही पूछे गए सवाल हैं, क्योंकि हिमाचल के अंदर एक ट्रेंड क्या है कि प्रीवियस ईयर यूपीएससी के क्वेश्चंस को काफी ज्यादा रिपीट किया जाता है, तो उनमें से पूछे गए वो सवाल हैं, तो आपके हैंडआउट के अंदर से आए हुए सवाल हैं ये। साथ ही साथ आप अगर देखेंगे कि इसके अंदर टोटल 2200 से 2500 पेजेस के नोट्स भी दिए जा रहे हैं, तो ये काफी बड़ा कंटेंट है, एक जगह पे कंसोलिडेट किया जा सकता है इस पूरे कंटेंट को, राइट। तो इसी तरीके से ये क्रैश कोर्स की जो फी है, मैंने पहले भी बताया था, 5000 इसकी फी को रखा गया है। अभी जो सबसे बड़ा एक प्रॉब्लम आता है कि HPGK को डील करना बच्चों को नहीं आ पाता। अलग-अलग एकेडमी की भी किताबें पढ़ी हैं, अच्छी किताबें हैं, बलोखरा भी पढ़ी है, लेकिन फिर भी कंसोलिडेट नहीं होता। HPGK के लिए सिंपल स्ट्रेटेजी है, आप किसी भी बुक को फॉलो कीजिए, अपने एक नोट्स हाथ से बनाए हुए क्रिस्प बिल्कुल डेटा फैक्ट्स, क्योंकि इसी तरह की प्रीलिम्स में ओरिएंटेशन है, उसके मुताबिक आप बना लीजिए। साथ ही साथ जो दूसरा प्रॉब्लम HPGK का, पहला है कवरेज करना कठिन है क्योंकि बड़े एरियाज है। दूसरा जो प्रॉब्लम है रिटेन करना, क्योंकि काफी ज्यादा फैक्ट है और बहुत बड़ी रेंज में सवालों को पूछा जाता है, इसलिए retention is the task. Retention के लिए एक बहुत अच्छा मेथड है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना। तो जितने ज्यादा आप एमसीक्यूज प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा HPGK आपको याद होने की संभावना है। हमारे वेबसाइट के ऊपर या हमारी ऐप CivilstapHimachal के ऊपर आप देखेंगे कि हमने HPGK को जो है 96 सेशन में कृति मैडम ने कराया है। इन 96 सेशन में हर सेशन में 5 सवाल करवाए गए हैं और उसके डिटेल्ड में मॉडल आंसर डिस्कस किया हुआ है। अगर आप इन क्वेश्चंस को कर भी लोगे, जो कि तकरीबन पौने पांच सौ के आसपास सवाल है, तो भी आप देखोगे HPGK ऑलमोस्ट इनके बाहर नहीं जाएगा। यहां से इन क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस जरूर कीजिए। ऐप को डाउनलोड करके HPGK प्रैक्टिस क्वेश्चन करके एक कोर्स बना हुआ है, वो बहुत उपयोगी आप लोगों के लिए रहने वाला है। उसके थ्रू जो भी आपने कहीं से भी पढ़ा है, किसी भी एकेडमी से पढ़ा है, ये आप लोगों के लिए उपयोगी रह सकता है। दूसरा है करंट अफेयर। ये बहुत बड़ा टास्क है। 20 सवाल करंट अफेयर के आए थे। और एक चीज मैं आप लोगों को काफी क्लैरिटी से बता देता हूं, आपका जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है वो करंट अफेयर और HPGK से क्वालिफाई होता है। यही दो मेजर कंपोनेंट हैं। 45% पेपर आपका इन दोनों आता है। जनरल स्टडीज जनरली आसान आता है, आप वो कवर कर लेते हैं। दोनों के साथ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है रिटेंशन की आती है। तो रिटेंशन के लिए आप लोगों ने क्या करना है, करंट HPGK के लिए वो 96 सेशंस को यूज कीजिए। करंट अफेयर के लिए एक मैं प्रोसेस बता रहा हूं। हमारी मैगजीन हैवी है, बहुत बल्कि है, लेकिन दे मेक श्योर आप किसी भी एकेडमी की आजकल मैगजीन मिल रही है मार्केट में, हम लोगों ने भी गो थ्रू किया, वो मैगजीन आज के एचएस एग्जामिनेशन के लिए टोटली इररेलेवेंट है। उसमें से अगर आप पेपर के अंदर देखोगे तो मुश्किल से अगर 20 सवाल करंट अफेयर के आ रहे हैं तो उसमें से 2 या 3 सवाल आएंगे, और ऐसा कई सारे बच्चों ने एक्सपीरियंस करके हमें भी फीडबैक दिया। तो इसलिए वो मैगजीन अब रेलिवेंट नहीं है। हिमाचल के जो अन्य पेपर हैं, पटवारी है, ऑल्दो एचएस लिखा जा रहा है उन मैगजीन के ऊपर, लेकिन वो उनके लिए कवरेज वाइज बिल्कुल रेलिवेंट नहीं है। वो शायद पटवारी के पेपर, क्लरिकल के पेपर में आ सकता है वहां से क्वेश्चन, एचएस के अंदर वो क्वेश्चन को नहीं पूछे जाते जिस तरह से उसके अंदर कंटेंट दिया गया है और जितना कंटेंट दिया गया है। हमारी मैगजीन हैवी है, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, लेकिन उसके अंदर से पेपर आएगा, तो इसलिए चा-, चाहे सिलेबस, चाहे उनकी कवरेज ज्यादा है और रटने में टाइम लगे, उसको टाइम डिवोट करो, क्योंकि उसमें से 20 क्वेश्चन आएंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ी सी काम चोरी करते हैं और एक ऐसी मैगजीन पढ़ रहे हैं जो हमें ऐसा लग रहा है कि हम लोगों ने करंट अफेयर कवर किया, लेकिन पेपर के लिए वो टोटली इररेलेवेंट हो जाएगा। अब इसकी एक थीम मैं आपको बता देता हूं करंट अफेयर की। आपने क्या करना है, जून से दिसंबर तक की हमारी मैगजीन को डाउनलोड करके रख लो।
जून से दिसंबर तक की मैगजीन में थीम्स होती हैं। मैं एक डिटेल वीडियोस के ऊपर बनाऊंगा। थीम का मतलब है sports, award and honours, sports, person in news, appointments, e governance initiative, awards, इस तरह से मल्टीपल थीम्स है। इंटरनेशनल एक थीम है, प्लेसेस इन न्यूज थीम है, स्टेट एक थीम है। इस तरीके से आप थीम वाइज अपने ए फोर शीट में हमारी मैगजीन को उतारना शुरू करो। एग्जाम्पल के तौर पे आपने देखा ई गवर्नेंस के इनिशिएटिव कौन कौन से हुए जून के महीने में, उनको देखा एक जगह पे अपने ए फोर शीट में उतार लिया। फिर जुलाई में देखा ई गवर्नेंस इनिशिएटिव, ऐसे ही छह महीने के ई गवर्नेंस इनिशिएटिव दो ए फोर शीट में उतार लो। ऐसे ही मल्टीपल डोमेन्स है, अलग अलग थीम है, उनके ए फोर शीट बनाते रहो छह छह महीने की। इसको करने में आपको आराम से एक से डेढ़ महीना लगेगा, दो घंटे रोज देने पड़ेंगे। अगर आप ये कर गए तो आपके करंट अफेयर एक जगह पे कंसोलिडेट और सेंट्रलाइज हो जाएंगे, फिर इनको रट्टा मारना आसान हो जाएगा। इसलिए करंट के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि करंट आप भूल जाओगे, इसलिए प्रॉब्लम आती है कि करंट के सवाल सबसे ज्यादा गलत होते हैं, और जो करंट को टिका लेता है, HPGK को रट लेता है, उसी का पेपर प्रीलिम्स लेवल पे क्लियर हो जाता है। तो इस चीज को आप समझिए कि प्रीलिम्स की एक ट्रिक है और उस ट्रिक को अगर आप फॉलो करोगे, उसके एक प्रोसेस को फॉलो करोगे, आपके प्रीलिम्स निकलने की संभावना काफी बढ़ जाती है। इस क्रैश कोर्स में जो आपको हेल्प मिलेगी, ये जो सारे सब्जेक्ट्स हैं, इन सारे सब्जेक्ट में कुल मिला के 200 लेक्चर्स हैं, डिटेल में है, पूरा इन डेप्थ है चीजें, ये आपको Prelims Crash Course में मिलेंगे। 200 लेक्चर्स हैं, टाइम लगेगा देखने में, समय कम है, इसलिए जो बच्चा अब जाके जा गया है और नोटिफिकेशन आएगी फिर वो तैयारी करेगा, उसके लिए नहीं है, उसके लिए इम्पॉसिबल है चार से पांच महीने के अंदर एचएस की तैयारी कर लेना। तो अनरियलिस्टिक टारगेट मत रखो। HPS एक बड़ा एग्जाम है, मिनिमम आपको एक साल का गैप रखना पड़ता है कि जब आप तैयारी शुरू करो, जब आप पेपर दो, तो एक साल का gap is very very required gap. उसके बाद अगर आप तैयारी करते हो या कम समय में करते हो, आपको ज्यादा एफर्ट उसके अंदर डालने पड़ेंगे। अब वो टाइम शायद निकल चुका है, अब 2024। अब आप अगर फ्रेशर हैं, तैयारी को स्टार्ट करते हैं तो बेसिक एनसीईआरटीज के जो हमारे फ्री कोर्सेज हैं उनको देखिए, उसके बाद 2024 को टारगेट कीजिए, नॉट बिफोर 2024। इस तरीके से आप लोगों को तैयारी करनी है। तो इस क्रैश कोर्स में ये सारी ही चीजें आपको दी जाएंगी, बहुत अच्छे से लेक्चर्स हैं, डिटेल्ड लेक्चर हैं, नोट्स काफी डिटेल्ड में है, आपको हॉलिस्टिक कवरेज करके ये देंगे, तो इसको हम लोग फॉलो कर सकते हैं। और इसी के साथ अगर आप देखेंगे इसमें जीएस है, सीसेट के लेक्चर्स हैं, नोट्स हैं और उसके एमसीक्यूज हैं, करंट अफेयर की पीडीएफ इसके अंदर दी जाएंगी जो मैं अभी आपके साथ शेयर किया था, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज इसके अंदर इनकॉर्पोरेटेड है, HPGK के लेक्चर्स एंड नोट्स इसके अंदर ऑलरेडी इनकॉर्पोरेट किए गए हैं। तो ये कोर्स 18 फेब से स्टार्ट हो रहा है। इसके रजिस्ट्रेशन या आप इसको जो कोर्स को एनरोल आज से ही कर सकते हैं, जो कि इसी डिस्क्रिप्शन के नीचे इसमें एनरोलमेंट के लिंक, डेमो लेक्चर्स के लिंक, डेमो लेक्चर्स जरूर देखिए, डेमो लेक्चर्स के लिंक भी नीचे दिए गए हैं, राइट। चलिए जी, thanks a lot. इसके अलावा अगर आप कोई भी इंक्वायरी करना चाहते हैं तो this is our official number, आप इस पे कांटेक्ट करके हमारी काउंसलिंग टीम जो है उनके साथ बात कर सकते हैं। अगर आप इसके अलावा कोई बात करना चाहते हैं जो किसी स्ट्रेटेजी और प्लानिंग से रिलेटेड है तो I am available for you, तो आप मेरे साथ भी अपनी कॉल अरेंज करवा सकते हैं, राइट। चलिए, थैंक्स अ लॉट।